Hi guys, welcome back to my channel Nitika tips. मैं हूं नितिका। सो गाइस, वीडियो का टाइटल एंड थंबनेल देखकर आपको पता चल ही गया होगा कि वीडियो किस टॉपिक पर है। जो कोई गर्ल्स हो और beginners हो, जो टीनेजर्स हो, जिनको आईलाइनर लगाना अच्छा तो लगता है लेकिन उनको आईलाइनर लगाना बिल्कुल भी नहीं आता है। एक टाइम पर मैं भी आप लोगों की ही तरह थी, मुझे भी बिल्कुल भी आईलाइनर लगाना नहीं आता था। मैं किसी शादी फंक्शन में जाती थी तो अपनी फ्रेंड्स से या फिर अपनी सिस्टर से ही आईलाइनर लगवाती थी, मुझे भी आईलाइनर लगाना बिल्कुल भी नहीं आता है। गाइज ये वाली वीडियो को देखकर आई होप आपको आईलाइनर लगाना बिल्कुल एकदम अच्छे से आ जाए, क्योंकि गाइज मैंने आपको इसमें बिल्कुल छोटे छोटे कुछ टिप्स दिए हैं जिससे आप एकदम अपना अच्छे वाला winged eyeliner हो या सिंपल आईलाइनर हो, आप बिल्कुल एकदम इजीली लगा सकते हैं। और गाइज इस वाली वीडियो को बनाने में मुझे बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगी है, तो प्लीज़ गाइज आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत।
सो गाइज़ मैं यहाँ पे टेप अप्लाई कर रही हूँ, आपको टेप अप्लाई करनी है। टेप अप्लाई करने से आपका जो winged eyeliner है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और गाइज़ आप जो भी आईलाइनर ले रहे हो उसे पहले आप अच्छे से शेक कर लीजिए। शेक करने के बाद सबसे पहला जो पॉइंट है वो है आपके जो ब्रश पे जो एक्सेस जो प्रोडक्ट लगा है आप उसको अच्छे से रिमूव कर लीजिए। फिर आपको अप्लाई करना है अपना आईलाइनर। और गाइज़ आईलाइनर अप्लाई करने के लिए आपको जो इसका एप्लीकेटर है वो छोटा होना चाहिए, वो बड़ा नहीं होना चाहिए। अगर बड़ा होगा तो उससे आपका हाथ का कंट्रोल इधर उधर हो जाएगा। और आपको बिल्कुल थोड़ा सा प्रोडक्ट लेकर के आपको आईलाइनर लेना है और आईलाइनर लेकर आपको बिल्कुल हल्का छोटा छोटा स्ट्रोक लेकर के थोड़ा थोड़ा लगाना है, आपको एकदम से नहीं लगाना है। और आप जितनी विंग चाहते हो आप उतना पीछे तक आप ले जाइए और इसको एक बार अच्छे से लाइन ड्रॉ कर लीजिए। और आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि ये फैलेगा, क्योंकि हमने टेप लगाई है तो ये नहीं फैलेगा। और जितना आपके ब्रश में प्रोडक्ट है आपको उससे ही आपको धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ते जाना है और एक लाइन ड्रॉ करनी है जितना आप चाहते हो। आपको ये नहीं है कि आपको भर भर के आपको प्रोडक्ट लेना है, आप जितना आपके ब्रश में प्रोडक्ट है आप उतना ही यूज़ कीजिए। और एक अच्छी सी लाइन ड्रॉ करने के बाद जो टेप है आप इसको रिमूव कर लीजिए। और मैं यहाँ पे अब टेप रिमूव कर लूँगी। देखिए मेरा आईलाइनर कितना अच्छा लगा है टेप रिमूव करने के बाद। देखिए गाइज़ मैंने यहाँ पे अपनी टेप रिमूव कर ली है और मेरा आईलाइनर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा गाइज़, ये बहुत ही अच्छा होने वाला है beginners के लिए। और मैं आपको कुछ छोटे छोटे टिप्स देना चाहती हूँ। जब भी आप अपना आईलाइनर लगाए तो आप मिरर को अपने बिल्कुल मुंह के सामने मत रखिए, आप मिरर को थोड़ा डाउन रखिए, जिसकी वजह से आपकी आईज़ भी डाउन होगी, आपका आईलाइनर ना तो फैलेगा ना आपकी आईलिड में लगेगा। तो ये ट्रिक आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और जो सेकंड आईलाइनर है उसकी पहले आपको विंग निकालनी है, जितने आप विंग चाहते हैं उतनी निकालने के बाद आप एक लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा इस जैसे मैं कर रही हूँ। इसको करने के बाद आपको क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करने के बाद जितना इसके इसमें स्पेस है, आईलाइनर में स्पेस है, आप इसको फिल कर लीजिए। आपको पूरा स्पेस फिल कर लेना है और आपका एक अच्छा सा आईलाइनर लग के तैयार हो जाएगा। ये बिल्कुल ईजी ट्रिक है, beginners इसको ईजीली फॉलो कर सकते हैं।
और जो कोई एक्सेस अगर आपको वैसे तो लगता नहीं है, लेकिन beginners के पास अगर लग जाए तो आप कोई भी मेकअप रिमूवर ले लीजिए, वो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगी क्योंकि सभी के पास भी नहीं होता है। आपको क्या करना है, कॉटन पैड में आपको कोकोनट ऑयल लेकर के आप उससे रिमूव कर लीजिए, आपका एकदम से आपका मेकअप निकल जाएगा। तो ये सबसे ईजी ट्रिक है। तो देखिए गाइज़ मेरा आईलाइनर लग के रेडी हो गया है और मैं आपको कुछ छोटे छोटे टिप्स देना चाहती हूँ। जब आप beginners हैं तो सबसे पहले आप जब आईलाइनर लगाते हैं तो आप कोई भी जेल आईलाइनर हो, काजल पेंसिल हो या पेन आईलाइनर हो, आप वो यूज़ मत करिए क्योंकि इससे हमारा जो हाथ का कंट्रोल है वो ठीक नहीं होता है। आपको लेना है liquid eyeliner लेना है, आपको liquid eyeliner से ही ले आपको अपने आईलाइनर लगाना है और ये मेक श्योर कर ले कि उसका एप्लीकेटर छोटा हो, ज़्यादा बड़ा नहीं हो। और जो मैं आपको दूसरी बात बताना चाहती हूँ, अगर आप आईलाइनर को आप काफ़ी लंबे समय तक टिका के रखना चाहते हैं तो आपको कोई भी फाउंडेशन कंसीलर लगा करके अपनी आईज़ पे लगा लेना है और उसको पाउडर से सेट कर लेना है। ये गाइस छोटे छोटे टिप्स आपको बहुत हेल्प करेंगे। और मैं अब अपनी आईज़ में काजल लगा रही हूँ, एक में मैं थोड़ी ज़्यादा काजल लगा रही हूँ और एक में मैं थोड़ी हल्की काजल लगा रही हूँ। और इसको लगाने के बाद मैं थोड़ा अच्छे से स्मच करके इसको मैं समझ करने के बाद जो मैं ईयरबड्स लिए हैं गाइज़, मैंने जो भी साइड में एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लग गया था तो इसको रिमूव करना है। इसको रिमूव मैं यहाँ पर कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे रिमूव कर लिया है और देखिए गाइज़ कितनी अच्छी सी लुक आपको मेरी आइज़ की दिखेगी। आपको भी सेम ऐसे ही ट्राई करना है। जो beginners है उनके लिए ये वाली वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। और गाइज़ मैं आपको बता देती हूँ कि इस वाली वीडियो को बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, तो प्लीज़ गाइज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए। और गाइज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि गाइज़ आपकी एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। और अब मैं यहाँ पे मस्कारा लगा रही हूँ। मस्कारा लगाने के बाद आ, हमारी जो आई जो आई है उसमें अच्छी सी वॉल्यूम आ जाती है। और गाइज़ ये मेरा फाइनल लुक है। देखिए गाइज़ कितना अच्छा लगा है, आपको भी इसको ज़रूर ट्राई करना है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और अगर आप किसी अदर टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो मुझे वो भी कमेंट्स में ज़रूर बताएं, या फिर आप अलग तरीके से बहुत सारे आईलाइनर दिखा ट्यूटोरियल देखना चाहते हो कि हम आईलाइनर कितने टाइप से लगा सकते हैं, तो वो भी मुझे बता दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।